Hello and welcome to the class. आज के सेशन में हम पढ़ेंगे DNA Fingerprinting और आज का सेशन हमारा मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस का लास्ट सेशन होने वाला है। इसके पहले हमने सारे कॉन्सेप्ट्स, इवन हमने लास्ट कॉन्सेप्ट में ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट भी कर लिया है। आज के सेशन में हम आ, पूरा करेंगे DNA Fingerprinting को लेकर। तो जैसा कि हमने ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में देखा, वहाँ पर हमें ये 99.9% का डेटा मिला। एक्चुअली ये क्या है, यहाँ देखेंगे इस स्लाइड पर। देखिए, अगर हम DNA Fingerprinting की बात करें, DNA Fingerprinting, तो DNA Fingerprinting होता क्या है, इसके यूजेस क्या है, यानी कि इसका एप्लीकेशन क्या है और इसका इम्पोर्टेंस क्या है, उसी में डिस्कस कर लेंगे। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ आएगी कि इसे करते कैसे हैं। तो सबसे पहले आप ये जान लें कि DNA Fingerprinting, आजकल तो ये टॉपिक बहुत मशहूर हो चुका है। DNA Fingerprinting से रिलेटेड आपको एक इन्फॉर्मेशन देंगे तो आपको DNA Fingerprinting और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगने लगेगा। अभी हाल ही में आपने एक दिल्ली का केस सुना होगा श्रद्धा को लेकर, कि उसके बॉयफ्रेंड ने उसके 35 टुकड़े करके और सारे टुकड़ों को तितर बितर करके फेंक दिया, दूर दराज की जगह पे, कहीं किसी कूड़े में, नाले में, जगह जगह फेंक दिया। अब उन टुकड़ों को इकट्ठा करना ये बहुत मुश्किल बात नहीं है। मुश्किल बात ये है कि उन पीसेस को आप ये बता सके कि दोनों पीस एक ही हैं, यानी कि जो भी पीसेस मिले आप वो बता सके ये टुकड़े एक ही बॉडी के हैं और वो उसी बच्ची के हैं। ये बताना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इकट्ठा करना, उसको कलेक्ट करना उस पीसेस को, ये ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो आपको जानकर बहुत हैरानी होगी कि उन पीसेस को एक जगह इकट्ठा किया गया, ये मिलाया गया, क्योंकि वो किसी जानवर का भी हो सकता है, किसी दूसरे इंसान का भी हो सकता है। क्या प्रूफ है कि वो सेम इंसान का टुकड़ा है? इसके लिए DNA Fingerprinting का सहारा लिया गया था। उस पीसेस के साथ उसके जेनेटिक मेकअप को मैच करवाया गया था उसके फादर के साथ। यानी कि DNA Fingerprinting का काम क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, आपको अभी पता चल गया होगा। मैटरनल पैटर्नल इश्यूज अगर सॉल्व करने हैं, ये बच्चा मेरा है, ये बच्चा मेरा नहीं है, है ना, इन तरह के प्रॉब्लम यानी मैटरनल पैटर्नल इश्यूज के सॉल्व करना हो तो DNA Fingerprinting काम आता है। अगर कोई फॉरेंसिक साइंस में कोई क्रिमिनल है, जैसे इस केस में DNA Fingerprinting काम आता है। अब आप कहेंगे DNA Fingerprinting ही क्यों, है ना, क्योंकि बहुत सारे पहले के मूवीज में आप देखेंगे कि थंब का इंप्रेशन, हाथों के इंप्रेशन, है ना, फिंगर की इंप्रेशन लेकर भी काम चल जाता था। बट बात यह है कि अगर मैं किसी इंसान ने क्राइम किया है, ठीक है, और उसे ये शक है कि उसके हाथों के निशान किसी ने ले लिए, तो इसको सर्जिकली रिमूव करवाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, है ना। सर्जिकली इस निशान को, इस इम्प्रेशन को रिमूव करवाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ऐसा पॉसिबल है। लेकिन अब जो डीएनए में आपके मेकअप है उसको आप कैसे चेंज करेंगे, वो तो एकदम इम्पॉसिबल है। और यही एक मतलब है इस DNA Fingerprinting का, इसका इम्पोर्टेंस कि हम इसको फॉरेंसिक में यूज़ करते हैं। नाउ अब ज़्यादा बात न करते हुए DNA Fingerprinting के टॉपिक पर हम चलते हैं। First of all it was developed by, इसे डेवलप किसने किया था? It was developed by Alec Jeffrey. किसने डेवलप किया था? एलेक जेफरी, एलेक जेफरी नाम के साइंटिस्ट ने, एलेक जेफरी। ठीक है, तो ये नाम आपको याद रखने हैं। नाउ अब अगर मैं बोलूँ कि आखिर इसका एक ओवरऑल कॉन्सेप्ट देकर तब स्टेप्स में चलें तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। देखिए, मान लीजिए कोई भी एक सेल है और ये एक सेल आप कहीं से भी ले सकते हैं, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि ये सेल आप कहीं का भी यूज़ कर सकते हैं बॉडी में। देखिए, in human genome these sequences, अब यहाँ पर these sequences normally do not code, यहाँ पर आपके दिया हुआ है, हाँ, such as since DNA from every tissue such as blood, hair follicle, skin, bone, saliva, sperm etcetera. यहाँ पर एग्जाम्पल दिए हुए हैं, यानी कि बॉडी के किसी भी पार्ट से अगर आप कोई सेल ले लेंगे और एग्जाम्पल्स भी दिए हुए हैं, वहां से अगर आप डीएनए को आइसोलेट करें, क्या करें, डीएनए को आइसोलेट करेंगे, है ना, तो इस डीएनए को आप क्या कहेंगे, इस डीएनए को आप कहेंगे कि ये उस बॉडी का जीनोमिक डीएनए है, है ना, उसका जीनोमिक डीएनए है। और इस डीएनए को आप कहेंगे कि ये तो हंड्रेड परसेंट है, कितना है, हंड्रेड परसेंट है। और अगर हम इसके बेसिस की बात करें तो इसमें मिलेगा आपको three into ten to the power nine base pairs. ये सारी इंफॉर्मेशन आपके पास है। नाउ अब क्या होता है, मेथड की बात करेंगे हम सेसियम क्लोराइड डेंसिटी सेंट्रीफ्यूगेशन की, लेकिन एक ओवरऑल आप ये समझ लें कि इसी हंड्रेड परसेंट में से, है ना, अगर मैं बोलूं कि एक इंसान और दूसरे इंसान के बीच में, है ना, कॉमन मिलेगा आपको 99.9%। सो 99.9% डीएनए जो मिलेगा, 99.9% डीएनए ये सेम है, चाहे हम हो, आप हैं, दुनिया का कोई भी इंसान हो, उसमें हम और आप, दुनिया का कोई भी इंसान ह्यूमन है ना, तो उसका 99.9% डीएनए सेम होगा। तो ये 100% तो नहीं है, है ना। तो आखिर ये 0.1% क्या है? 0.1% जो डीएनए है ये वेरी करता है, ये डिफरेंट है। यानी मेरे में, आप में, दुनिया के किसी भी इंसान की अगर आप बात करें तो हम और आप सिर्फ और सिर्फ ये 0.1% डीएनए से ही वेरी कर रहे हैं, यही हमारे अंदर डिफरेंट है, ठीक है, यही वेरी कर रहा है। और अगर हम इसकी बात करें कि बेस पेयर में कितना आएगा, तो यहाँ अगर आप देखें तो 0.1% जो डीएनए है, है ना, जीनोमिक डीएनए का, ये आ जाएगा लगभग 3 into ten to the power six base pair आ जाएगा ना। ये भी डेटा कोई कम नहीं है, यानी कि इतना बेस पेयर हमारे और आप में क्या है, डिफरेंट है, ठीक। अच्छा, अब ये जो डिफरेंट है ये क्या करता है कि इसी को हम कहते हैं satellite DNA, satellite DNA which is different, satellite DNA जो एक ह्यूमन और दूसरे ह्यूमन के बीच में अलग है। तो अगर आप कहें कि DNA Fingerprinting के लिए हम कौन सा डीएनए यूज करेंगे, जीनोमिक डीएनए नहीं, ये 99.9% डीएनए जो हमारे और आप में सेम है, बिल्कुल नहीं, क्योंकि हम तो डिफरेंसेस के ऊपर काम करेंगे तभी तो पता चलेगा कि कौन से इंसान की बात हो रही है, है ना। यहाँ पर काम करेगा आपका ये सैटेलाइट डीएनए। सैटेलाइट डीएनए को ही हम DNA Fingerprinting में यूज करते हैं, है ना। It is used for DNA fingerprinting, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये बात समझ में आ गई। अब हम बात करेंगे कि इस 0.1% डीएनए, तो यहाँ पर देखिए एक ओवरऑल कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया इसका, ठीक है। अब यहाँ देखें कि आखिर हमने इस जीनोमिक डीएनए में से इन दो पार्ट्स को यानी सेम एंड डिफरेंट को अलग किया कैसे। एक्चुअली ये इनको अलग करने के पीछे एक मेथड इन्वॉल्व है, है ना। तो यहाँ मान लीजिए आपका जीनोमिक डीएनए है, जीनोमिक डीएनए जिसको आपने बोला 100%। अगर आप इस वीडियो को आखिरी तक देखें, एक एक कॉन्सेप्ट को बस ध्यान से सुन लें, एनसीईआरटी को रिलेट करके, और एक नोटबुक पेन लेकर बैठे। पढ़ाई ऐसी ही की जाती है, है ना, क्योंकि जो एजुकेशनल चैनल होते हैं और जो आपके एंटरटेनमेंट वाले होते हैं, दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर होता है, है ना। पढ़ाई के दौरान आपको जो एजुकेशन चैनल देखते हैं उसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट होती है, आपको अपने नोटबुक पेन लेकर, और इसीलिए इसके जो आपके जो ऑडियंस होती है वो बहुत लिमिटेड होती है, जिनको पढ़ना होगा वही देखेंगे, है ना। तो यहाँ पर आप ऐसा करके देखें, DNA Fingerprinting आपको बहुत आसान लगेगा। ये कोई टफ टॉपिक नहीं है, लोग इसे टफ बना देते हैं, बहुत ईजी टॉपिक है और बहुत इनफैक्ट इंटरेस्टिंग भी है। सो जीनोमिक डीएनए जिससे आपने बोला 100%, अगर आप सेसियम क्लोराइड लिखा हुआ है, ये C S C L, chemistry पढ़ते हैं आप, वहां लिखा हुआ है सेसियम क्लोराइड डेंसिटी सेंट्रीफ्यूगेशन, ये मेथड याद रखेंगे, डेंसिटी सेंट्रीफ्यूगेशन, सेंट्रीफ्यूगेशन। और आपको ये टॉपिक जो सेसियम क्लोराइड डेंसिटी सेंट्रीफ्यूगेशन, इससे रिलेटेड हमारी डिटेल इंफॉर्मेशन डिस्कस की गई है एक वीडियो में, जो कि जब हमने डिस्कस किया था, इसमें उसके लिंक मिलेंगे आपको। जब हमने डिस्कस किया था सर्च फॉर जेनेटिक मटेरियल, तो उसमें हमने एक टॉपिक और भी सर्च पढ़ा था जिसमें हमने बोला था कि DNA replication is semi conservative in nature. तो उसी वीडियो में आपको इससे रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन है कि सेसियम क्लोराइड क्या होता है, इसके डेंसिटी सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड क्या है, इसको क्यों यूज़ करते हैं, वहाँ हमने डिटेल डिस्कस किया है। So caesium chloride density centrifugation, अब ये सेसियम क्लोराइड डेंसिटी सेंट्रीफ्यूगेशन के थ्रू हमें क्या मिले, हमें दो पीक्स मिलते हैं। मान लीजिए ये टेस्ट ट्यूब है तो हमें यहाँ पर दो पीक्स मिलेंगे। कौन से? एक हमें पीक मिलेगा, एक पीक हमें यहाँ मिलेगा और एक पीक हमें नीचे मिलेगा, ठीक है। जो पीक हमें नीचे मिला, बॉटम में मिला, और एक उसके ऊपर मिला, है ना। तो इन पीक्स का क्या नाम है? ये जो डीएनए है, ये यही वो सैटेलाइट डीएनए है, सैटेलाइट डीएनए। अब आप कहेंगे सैटेलाइट डीएनए का पीक नीचे क्यों मिला? सैटेलाइट डीएनए कहें या आप सेकेंडरी डीएनए भी कह सकते हैं। अब आप कहेंगे सेकेंडरी डीएनए क्यों? जब आपने क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर पढ़े थे तब आपको प्राइमरी कंस्ट्रक्शन, सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन बताई गई थी। तो जब आपको वो बताया गया था, यानी कि इस तरह का, तो जब आपने इस तरह से मान लीजिए ये है ना, यहाँ पर ये प्राइमरी कंस्ट्रक्शन हुई थी, पहली बार जब कंस्ट्रक्शन हुई थी उसको आपने प्राइमरी बोला, लेकिन एक बार और कंस्ट्रक्शन हो गई, तो एक बार और कंस्ट्रक्शन हुई तो इसको आपने बोला सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन। ये अगर कंस्ट्रक्शन प्राइमरी था तो इसको आपने बोला सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन, और इसमें जो डीएनए आएगा उसको आपने बोला था सेकेंडरी डीएनए। यही वो सैटेलाइट डीएनए होता है। या ये अब जब टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम पढ़ते हैं वहाँ ये इसको डिस्कस किया जाता है। सो सैटेलाइट डीएनए या सेकेंडरी डीएनए। लेकिन अभी एक क्वेश्चन का आंसर हमने नहीं दिया है आपको कि ये इसका बॉटम में क्यों मिला, अभी आपको बताते हैं। ये है आपका बल्क डीएनए, ये है बल्क डीएनए। तो आप कहेंगे सैटेलाइट डीएनए तो पता है, बल्क डीएनए नहीं पता। बल्क डीएनए कह ले, है ना, या यहाँ पर आप वो डीएनए कह ले जो कि 99.9% था। अब आई थिंक आपको समझ में आ जाएगा। ये 99.9% डीएनए, और इसको आप प्राइमरी डीएनए भी कह सकते हैं। अगर आपने इसको सेकेंडरी कहा तो इसको आप प्राइमरी डीएनए कह सकते हैं आराम से, ठीक है। अच्छा, यानी कि जो 99.9% डीएनए है उसका जो पीक है वो हमें ऊपर बैंड उसका ऊपर मिला है, और सैटेलाइट डीएनए जो कि 0.1% है इसका हमें नीचे मिला है। इसका सबसे मेन कारण क्या है? इसका मेन कारण है इसके अंदर, इस सैटेलाइट अंदर के अंदर इस बल्क डीएनए के कंपेयर में सैटेलाइट डीएनए क्या होता है, नॉन कोडिंग होता है, ये किसी भी प्रोटीन के लिए कोड नहीं करता, है ना। तो जनरली, जनरली इसमें क्या होते हैं, जो डीएनए होता है वो हेटेरोक्रोमेटिन के फॉर्म में होता है, यानी हाईली कंडेंस्ड होता है, खुला खुला नहीं होगा, हाईली कंडेंस्ड होगा, हेटेरोक्रोमेटिन, ठीक है, बहुत बड़ा रीजन है ये। तो हेटेरोक्रोमेटिन आप जानते होंगे, जब आपने क्रोमेटिन पढ़ा था जो खुले खुले हैं उसको आपने you chromatin बोला था, जो लेकिन जो बहुत हाईली कंडेंस्ड है उसको आपने बोला था हेटेरो। तो ये है हेटेरोक्रोमेटिन, ये बहुत ज़्यादा हाईली कंडेंस्ड होते हैं। और ये था you chromatin, अब आपको याद आ जाएगा, ये था you chromatin जो खुले खुले हैं, इसी का एमआरएनए बनेगा और इसी के प्रोटीन सिंथेसिस हो सकती है, है ना, यानी ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव you chromatin होता है। हेटेरोक्रोमेटिन की एमआरएनए नहीं बनेगी और इसका प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगा, ये कंडेंस्ड होता है, हाईली कंडेंस्ड होता है। तो आई थिंक ये बात आपको समझ में आ गई होगी, है ना। अच्छा, अब हम बात करें यहाँ पर कि बल्क और इसमें, यानी कि बल्क डीएनए और ये जो सैटेलाइट डीएनए है इसमें, है ना। तो अगर हम सैटेलाइट डीएनए की बात करें तो do not code for any protein, satellite DNA किसी भी प्रोटीन को कोड नहीं करता। तो सैटेलाइट डीएनए के बारे में हम थोड़ी सी इंफॉर्मेशन और ले लेते हैं। देखिए इधर, तो ये रहा हेडिंग सैटेलाइट डीएनए। हम पूरा डिस्कस करके फिर एनसीईआरटी बुक पर जाएंगे ताकि हमें समझना आसान हो जाए, क्योंकि ड-, अ, एनसीईआरटी बुक में सारी चीज़ें बहुत कंसंट्रेटेड फॉर्म में दी हुई हैं, थोड़ा डाइल्यूट करके समझ लें, फिर एनसीईआरटी में जाएंगे। सो सैटेलाइट डीएनए की अगर हम बात करें तो सैटेलाइट डीएनए के फीचर्स की अगर हम बात करें तो can be separated from bulk, uh, DNA by caesium chloride density centrifugation technique, है ना। तो ये सेपरेट किया जा सकता है, कैन बी सेपरेटेड, आप पूरा, अ, सुनेंगे और पूरा डिटेल में लिखेंगे, है ना। Can be separated from bulk DNA, bulk DNA किस मेथड से, by caesium chloride centrifugation, density centrifugation technique, ठीक है। आप यहाँ सेंट्रीफ्यूगेशन डेंसिटी डाल लेंगे, डेंसिटी सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक। दूसरी इंफॉर्मेशन इससे रिलेटेड, ये नॉन कोडिंग होता है, do not code for any protein. सोचे अगर ये प्रोटीन कोड करता तो सबके अंदर तो अलग-अलग प्रोटीन बनाता, बिल्कुल यूनिक प्रोटीन बनाता, है ना। तो हम तो ऐसे ही उस इंसान को पकड़ लेते कि जिसके, आ, जिसके एक कान ग्रीन है, जिसके सर के ऊपर एक सिंग है, कुछ ऐसी ही प्रॉपर्टी बनती इनकी जो कि बिल्कुल यूनिक होती। चलिए थर्ड है, थर्ड है मोर डेंसिटी देन अदर, यानी कि ये क्या होता है, मोर डेंस होता है, More dense as compare to bulk DNA. As compare to bulk DNA ये क्या है, ज़्यादा डेंसिटी होता है इसका, और यही कारण है कि इसकी बैंड मुझे कहाँ मिली थी, बॉटम पे, यानी कि बल्क डीएनए से नीचे। जो भारी होगा वो नीचे ही आएगा ना। नेक्स्ट है, इसके पास होता क्या, सैटेलाइट डीएनए की फीचर्स क्या है, इनके पास एक पर्टिकुलर सीक्वेंस के, है ना, एक पर्टिकुलर सीक्वेंस के रिपीटेटिव सीक्वेंसेस होते हैं, हैव पर्टिकुलर रिपीटेटिव या रिपीटेड सीक्वेंसेस। इनके पास पर्टिकुलर, अब जैसे मान ले कि एग्जाम्पल है ना, जैसे मान ले यहाँ पर दिया हुआ है suppose A A T T C G, A A T T G C, मान लीजिए ये, अब इसी की रिपीटेशन फिर मुझे दिखी A A T T G C, फिर से A A T T G C, A A T T G C, मान लीजिए फिर से एक बार रिपीटेशन दिखी A A T T G C, A A T T G C, ऐसी ही रिपीटेशन इसकी दिखेंगी, है ना। तो हैव रिपीटेड सीक्वेंसेस, ये इसकी पहचान होती है। नाउ अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है देखिए। नाउ अब हम बात करते हैं इसकी नेक्स्ट इज कि इस सैटेलाइट डीएनए के बारे में कुछ डिटेल इंफॉर्मेशन, है ना। अब डिटेल इंफॉर्मेशन क्या है सैटेलाइट डीएनए से रिलेटेड, देखिए। अब ये है satellite, satellite DNA. Satellite DNA की अगर हम बात करें तो सैटेलाइट डीएनए खुद ही क्या होता है कि इसमें दो तरह के आपको मिलेंगे, mini satellite and micro satellite. अब आप कहेंगे कि मिनी एंड माइक्रो ये क्या होते हैं, तो एक्चुअली अभी आपने क्या देखा कि सैटेलाइट डीएनए में रिपीटेड सीक्वेंसेस होते हैं, है ना। अब इन रिपीटेड सीक्वेंसेस को ध्यान में सुने। देखिए, अगर ये रिपीटेड सीक्वेंसेस यानी कि on the basis of, on the basis of, ये ऑन द बेसिस ऑफ आपको समझना बहुत ज़रूरी है, ऑन द बेसिस ऑफ On the basis of first, see, so on the basis of number of repeats, कि कितने नंबर ऑफ रिपीट्स हैं। Second, on the basis of size of repeat, कि उनके रिपीट के साइज क्या है, size of repeats. Third, on the basis of amount of GC content, amount of GC content, GC तो जानते ही होंगे, guanine and cytosine, GC content. तो ये आधार है, number of repeats, size of repeats and amount of GC content. Satellite DNA is of two types. अब आप, आई थिंक आपको ये बात समझ में आ गई कि सैटेलाइट डीएनए कितने टाइप के होते हैं, टू टाइप्स के, टू टाइप्स के। यानी इन बेसिस पर सैटेलाइट डीएनए टू टाइप्स के, कौन कौन से? तो एक होगा मिनी सैटेलाइट और एक होगा micro satellite. So micro satellite and mini satellite, mini satellite, ठीक है। अब ये माइक्रो और मिनी क्या है ये देखिए। इस माइक्रो और मिनी को समझने के लिए आपको इन ऑन द बेसिस को समझना पड़ेगा। माइक्रो और मिनी देखकर क्या लग रहा है कि माइक्रो और मिनी में मिनी थोड़ा सा माइक्रो से तो बड़ा है ना, यानी कि अगर हम फर्स्ट पॉइंट को लें कि नंबर ऑफ रिपीट्स, तो नंबर ऑफ रिपीट्स इसमें क्या है, मोर है। यहाँ नंबर ऑफ रिपीट्स क्या है, लेस है, ठीक। इस पॉइंट को, सेकेंड पॉइंट को अगर हम लाए कि size of repeats, size of repeats इसमें क्या होगा, लार्ज होगा। इसमें साइज ऑफ रिपीट्स क्या होगा, स्मॉल होगा। अब हम लाते हैं थर्ड पॉइंट, सेकेंड हो गया, third, amount of GC content इसमें क्या होगा, मोर होगा। इसमें क्या है, amount of GC content less होगा। तो आई थिंक अब आपको बात समझ में आ गई होगी कि माइक्रो एंड मिनी किस आधार पर है, ठीक है। अच्छा, दूसरी बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज कि ये जो मिनी सैटेलाइट होते हैं इनमें variable number of tandem repeats होते हैं, यानी कि इनमें क्या मिलेगा आपको, V N T R, variable number tandem repeats. क्या मिलेंगे, वेरिएबल नंबर टैंडम रिपीट्स। और माइक्रो सैटेलाइट में आपको क्या मिलेगा, S T R, short tandem repeats. तो इसमें मिलेंगे short tandem repeats, short tandem repeats एंड इसमें क्या मिलेंगे? Variable tandem, variable number of tandem repeats. ठीक है, आई थिंक अब आपको बात समझ में आ जाएगी। हम DNA Fingerprinting के लिए कौन सा लेंगे, मिनी या माइक्रो? तो इसमें माइक्रो में रिपीटेड सीक्वेंसेस छोटे-छोटे होंगे, मिनी सैटेलाइट में थोड़े बड़े-बड़े होंगे, क्योंकि उसी आधार पर ये मिनी एंड माइक्रो है। तो हमारा और main focus will be now on DNA fingerprinting के लिए मिनी सैटेलाइट होगा। ठीक है, तो आई थिंक अब आपको बात और ज़्यादा क्लियरली समझ में आ गई होगी। यहाँ चलते हैं एनसीईआरटी बुक पर। Now DNA fingerprinting involves identifying differences in some specific regions in DNA sequence called repetitive sequence या repetitive DNA, because in these sequences a small stretch of DNA is repeated many times. These repeats, repeated DNA are separated from bulk genomic DNA as different peaks during density gradient centrifugation. The bulk DNA, वही जिक्र किया, the bulk DNA forms a major peak and other small peaks are referred to as satellite DNA, जो कि यहाँ पर बना था। यहाँ देखें, है ना। नाउ अब बात हो रही है नेक्स्ट एज पॉलीमॉर्फिज्म। अब हम बात करेंगे पॉलीमॉर्फिज्म, क्योंकि mini satellite and micro satellite का जिक्र यहाँ पर किया गया है। Mini satellite and micro satellite, variable number tandem repeats आ गए। यहाँ पर आपको पॉलीमॉर्फिज्म से रिलेटेड एक डिस्कशन है, उसको किया जा रहा है। और यहाँ पर आप देखें पॉलीमॉर्फिज्म को डिस्कस किया गया है। और यहाँ पर आप देखेंगे mini satellite and micro satellite को लेकर, क्योंकि इसमें हेडिंग की तरह नहीं दिया है, इसने बहुत ही छोटा, अ, बताकर इसने बताया है। नाउ अब हम चलते हैं कि पॉलीमॉर्फिज्म क्या होता है। पॉलीमॉर्फिज्म से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत अच्छे से आते हैं एग्जाम में, इसको आप ध्यान से समझ लें। पॉलीमॉर्फिज्म देखिए, इसी DNA Fingerprinting के अंदर ही ये टॉपिक है पॉलीमॉर्फिज्म को। पॉलीमॉर्फिज्म जब एक छोटे-छोटे टॉपिक्स को आप समझ लेते हैं ना, तो किसी भी बड़े काम को अगर करना है तो उसे छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर लें, तो वो काम बहुत ही छोटा हो जाता है, एक्यूरेसी के साथ भी होता है और मेहनत भी नहीं लगती। सो पॉलीमॉर्फिज्म ही है वो आधार जो जेनेटिक लेवल वेरिएशन लाता है। क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा कि पॉलीमॉर्फिज्म क्या करता है, तो आप कहेंगे ये जेनेटिक लेवल वेरिएशन लाता है, जेनेटिक लेवल का वेरिएशन लाएगा। ठीक है, सो जेनेटिक लेवल का वेरिएशन ये कॉज करता है पॉलीमॉर्फिज्म। होता क्या है, अगर हम डीएनए की बात करें, है ना, तो पॉलीमॉर्फिज्म क्या करता है कि पॉलीमॉर्फिज्म, है ना, ये चेंज इन डीएनए सीक्वेंस है बाय म्यूटेशन। सो ये होता क्या है कि चेंज In DNA sequence, DNA sequence by mutation के through. Mutation sudden heritable change होता है, हमें पता है, म्यूटेशन के थ्रू। अब बात यह है कि हमारा जो डीएनए है, ये जो हमारा डीएनए था, इसमें हमने देखा था कि हमारा कोडिंग एंड नॉन कोडिंग दोनों रीजंस है, है ना। अब मान ले यहाँ पर आपके पास कोडिंग रीजन है, ये कौन सा रीजन है? कोडिंग रीजन है। और ये मान लीजिए कि ये नॉन कोडिंग रीजन है, नॉन कोडिंग है, नॉन कोडिंग है। अगर कुछ भी म्यूटेशन यहाँ हुई तो वो आगे कैरी फॉरवर्ड होगी, लेकिन अगर कोई भी म्यूटेशन अगर यहाँ हो गई तो वो आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं होगी। अब यहाँ पर अगर म्यूटेशन हुई है तो दो चांसेस कि अगर ये म्यूटेशन हुई है और प्रोटीन बना रहा है, म्यूटेंट प्रोटीन, उससे उस पर्सन का जान नहीं जा रहा है, उसकी उसकी जो लाइफ है वो हैम्पर नहीं हो रही है, तो आगे कैरी फॉरवर्ड ये चलेगा। लेकिन अगर मान लीजिए इस म्यूटेशन की वजह से वो जीन लीथल हो गया, क्या हो गया, मान लीजिए लीथल हो गया, लीथल, लीथल का मतलब होता है जानलेवा, तो इस पर्सन की डेथ हो जाएगी। तो जाहिर सी बात है जब पर्सन में म्यूटेशन हुई और उसकी डेथ हो गई तो आगे कैरी फॉरवर्ड होने का कोई चांस ही नहीं, वो तो वहीं पर खत्म हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर पॉलीमॉर्फिज्म विल बी लॉस्ट, है ना। लेकिन नॉन कोडिंग में अगर होगा तो चूंकि यहाँ पर कोई प्रोटीन ही नहीं बनाता तो ये आगे कैरी फॉरवर्ड चलेगा, है ना। तो अगर पूछा जाए कि which of the DNA sequence shows polymorphism, तो आप कहेंगे नॉन कोडिंग, ठीक है। तो आई थिंक ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब पॉलीमॉर्फिज्म से रिलेटेड ये पूरी इंफॉर्मेशन थी, ठीक है। नाउ अब हम बात करेंगे कि माइक्रो और मिनी, उसमें हमने डिस्कस किया था और हमने बोला था कि mini satellite is used for DNA fingerprinting, यहाँ पर हमने बोला। तो अब हम मिनी सैटेलाइट पर आते हैं कि mini satellite is used for DNA fingerprinting, ठीक है। फिर हमने वेरिएबल टेंडम रिपीट्स की भी बात की। तो एक्चुअली यहाँ पर आप नोट लिख लें क्योंकि क्वेश्चंस ऐसे ही पूछे जाते हैं। नोट, पहला नोट ये है कि mini satellite, mini satellite is used, is used for DNA fingerprinting, DNA fingerprinting यानी सैटेलाइट डीएनए को आपने समझा, सैटेलाइट में माइक्रो मिनी, फिर आपने मिनी को समझा। सेकेंड, इसमें क्या होते हैं, वीएनटीआर। वीएनटीआर क्या था? Variable number of tandem repeats, Tandem repeats. अब इसका मतलब क्या है? वेरिएबल का मतलब आपको पता है, वेरिएबल का मतलब क्या होता है? वेरिएबल बहुत सारे वेरिएशंस, बदले हुए रूप, है ना। Now tandem, number of tandem repeats का मतलब क्या है? नंबर ऑफ टैंडम रिपीट्स के मतलब ये होते हैं कि इस कंटि-, इस कंटिन्यूअस रिपीट्स, है ना, कि दो अलग-अलग ह्यूमन है तो उनमें कितने नंबर ऑफ रिपीट्स हैं, यानी कि रिपीटेड सीक्वेंसेस वो कितने हैं, किससे वो वेरी कर रहा है, कितने में वेरी कर रहा है, है ना। अगर हम मिनी सैटेलाइट की साइज की बात करें, यहाँ आपने मिनी सैटेलाइट लिखा था, यहाँ पर मिनी सैटेलाइट की अगर हम साइज की बात करें, इसकी साइज की, तो साइज इसका होता है, इस फ्रेश स्लाइड पर लिखते हैं, मिनी सैटेलाइट की जो साइज होती है, साइज ऑफ मिनी सैटेलाइट, ये वेरी करेगा zero point one two to twenty kilo base होता है, है ना। यानी कि 0.1 से लेकर 0.1 की अगर हम बात करें, यानी कि 100 बेस पेयर से लेकर 20,000 बेस पेयर्स तक ये हो सकते हैं, ठीक है, ठीक। तो आई थिंक अब आपको ये बात समझ में आ जाएगी। नाउ अब चलते, चलती है बात नेक्स्ट आपकी एनसीईआरटी बुक को लेकर कि मैंने मिनी सैटेलाइट आपने देखा, पॉलीमॉर्फिज्म देखा, वीएलटीआर आपने देखा, variable number of tandem repeats देखे, है ना। अब हम देखते हैं कि आखिर ये स्टेप्स ऑफ DNA Fingerprinting होते क्या है। यहाँ पर आते हैं, इसके स्टेप्स को देखते हैं। पॉलीमॉर्फिज्म यहाँ पर वेरिएशन एट जेनेटिक लेवल की बात कर रहे हैं, देख रहे हैं यहाँ लिखा हुआ है, अगर पूछा जाए तो आप यहाँ पर पॉलीमॉर्फिज्म का ही नाम लेंगे। अगर हम इसके स्टेप्स की बात करें तो स्टेप्स में सबसे पहले आप डीएनए को आइसोलेट करेंगे, है ना। जो भी आपके सोर्सेस थे, हेयर से, फॉलिकल से, स्पर्म, ब्लड, जहां से भी, कोई भी सेल काफी है। सो आइसोलेशन ऑफ डीएनए वहां से आइसोलेट करेंगे। आइसोलेट करने के बाद उसको डाइजेस्ट करेंगे। डाइजेशन ऑफ डीएनए का मतलब होता है इसका फ्रैगमेंटेशन। डाइजेशन का मतलब क्या होता है, इसके टुकड़े करने, यानी कि डीएनए को आपने आइसोलेट करवा दिया, ये रहा डीएनए। अब इस डीएनए को आप क्या करेंगे, फ्रैगमेंटेशन करेंगे, यानी कि इसके टुकड़े टुकड़े करेंगे। इसी को बोला जाता है डाइजेशन ऑफ डीएनए। किससे करवाया जाता है ये टुकड़े इसके? रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम से। It is very important. अब इसके टुकड़े टुकड़े यानी आपको अब क्या हो गया, डीएनए के पीसेस मिल चुके हैं। अब इन पीसेस को आप अलग अलग कैसे करेंगे, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से, है ना। तो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से आप क्या करेंगे, इसको अलग अलग करेंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है separation of DNA fragment by gel electrophoresis. अब टुकड़े को अलग अलग भी आपने कर लिया, सेपरेटली टुकड़ा अलग अलग आपको मिल चुका है, है ना। सॉल्यूशन में से अलग अलग टुकड़ा आपको मिल चुका है। अब आप क्या करेंगे, अब इसको आप ट्रांसफर करेंगे किस पर, ट्रांसफरिंग ब्लॉट, इसको बोलते हैं ब्लॉटिंग, ट्रांसफर करने को बोलते हैं blotting of separated DNA fragment to synthetic membrane such as nitrocellulose और नाइलन। ये कहाँ किया जाता है, किस पर किया जाता है, ये इंपॉर्टेंट पूछा जाता है। नाइट्रोसेलुलोज बोले या नाइलॉन बोले, उस पर इसको ट्रांसफर करते हैं, उसको बोलते हैं ब्लॉटिंग।
नाउ हाइब्रिडाइजेशन अब करना है, इसको हाइब्रिडाइज करवाएंगे यूजिंग लेबल्ड, रेडियो लेबल्ड की बात कर रहे हैं, वी एन टी आर प्रोब्स, ठीक है। अब इससे हमें ये पता चल जाएगा कि किस फ्रैगमेंट में क्या सीक्वेंस है, ठीक है, उससे हमें ये आइडिया लग जाएगा। अब क्या करेंगे, और ये ब्लॉटिंग जो होती है उस ब्लॉटिंग का नाम लिख ले, सदर्न ब्लॉटिंग होती है, सदर्न ब्लॉटिंग। इस ब्लॉटिंग का नाम क्या है, सदर्न ब्लॉटिंग। डीएनए के लिए सदर्न ब्लॉटिंग टेक्निक का यूज करते हैं, उसे सदर्न ब्लॉटिंग टेक्निक बोलते हैं, ठीक है। नाउ अब हम नेक्स्ट बात करें कि इसको हमने यहाँ तक कर लिया है ना, आफ्टर सदर्न ब्लॉटिंग हो गई, डीएनए की हाइब्रिडेशन हो गई, रेडियो लेवल वीएनटीआर प्रॉब से हो गई। अब चूंकि radio level DN radio level VNTR probe से उसकी मैचिंग आपने करवाई है, हाइब्रिडेशन करवाया है, तो आपको ईजिली आप उसको देख सकते हैं। जो भी हाइब्रिडाइज्ड हुए होंगे, मिले रहेंगे, उनका डिटेक्शन आप कर सकते हैं ऑटो रेडियोग्राफी पे, ठीक है। तो यहाँ पर ये पूरी चीज़, यहाँ आपको करना कुछ नहीं होता है, सिर्फ इन स्टेप्स को आपके सीक्वेंस से याद करने होते हैं कि इनके बाद ये है ना। अब यहाँ से क्वेश्चन जो आते हैं वो सीक्वेंस से आते हैं, या ब्लॉटिंग टेक्निक का पूछ ले, northern blotting, eastern, western, southern, तो आप सदर्न याद रखेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब आपको ये सारी चीज़ें स्टेप समझ में आ गई कि क्या होता है, कैसे होता है। ये थी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन। यहाँ पर साइज दिया हुआ है वी एन टी आर, वहाँ पर मिनी में कि zero point one two twenty kilo base, तो यहाँ पर सारी इंफॉर्मेशन वही है जो यहाँ पर लिखा हुआ था, है ना। बाकी आप अगर देखें ये दो पेरेंट्स के दिए हुए हैं, ह्यूमन ए है, ह्यूमन बी है। अगर हम human A and human B दोनों के डीएनए को अगर हम DNA Fingerprinting करवाएं, तो जैसे मान लीजिए क्रोमोसोम सेवन है, टू है, सिक्सटीन है, आप कहेंगे सीक्वेंस क्यों नहीं है, सेवन टू एंड सिक्सटीन ऐसा क्यों है, वन टू से स्टार्ट क्यों नहीं है? भाई जहाँ सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन होगा, जहाँ सैटेलाइट डीएनए होगा, वही क्रोमोसोम आप लेंगे ना। सैटेलाइट डीएनए सर सारे क्रोमोसोम पर नहीं प्रेजेंट होता, जिस पर होगा आप उसी को लेंगे, ठीक है। तो पैट आप यहाँ पर पैटर्नल, पैटर्नल का मतलब होता है फादर, मैटरनल का मतलब होता है मदर। तो father and mother, father and mother दोनों से आपने क्या लिया है, दोनों से आपने डीएनए आइसोलेट करवाया है, क्रोमोसोम लिए हैं, और यहाँ पर आपने इंडिविजुअल बी का भी लिया है, है ना। और आप देख पा रहे हैं कि कहाँ कहाँ नंबर ऑफ रिपीट्स, कैसे कैसे नंबर ऑफ रिपीट्स यहाँ लिखे हुए नहीं है, बट आपको ये बता दे रहे हैं कि यहाँ पर कितने ज़्यादा मैच हो रहे हैं, क्या ज़्यादा डिफरेंसेस हैं। अब यहाँ देखिए, अब यहाँ अगर मैं बोलूँ इस वाले क्रोमोसोम नंबर सेवन पर, तो सेवन की अगर हम बात करें, सेवन एंड इस क्रोमोसोम नंबर यहाँ पर सेवन, यहाँ सिमिलैरिटी ज़्यादा है, यहाँ सिमिलैरिटी बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर हम बात करें येलो वाले की, यानी कि क्रोमोसोम नंबर टू पर, यहाँ पर सिमिलैरिटीज ऑलमोस्ट है, अगर हम बात करें 16 की तो सिमिलैरिटीज बिल्कुल नहीं दिख रही है, क्योंकि सिमिलैरिटीज की जो परसेंटेज है वो बहुत कम दिख रही है। देख रहा देख पा रहे हैं आप, इतना वेरिएशन दिख रहा है, है ना। तो आप यहाँ पर ये अंदाजा लगा सकते हैं, जब इसे आप amplified repeat separated by size on gel give a DNA fingerprint, यहाँ पर आपको, क्योंकि आप ऐसे ही आंखों से देखकर नहीं बताएंगे, इसके साथ आपको पूरी रेडियोग्राफी में पूरा परसेंटेज, पीक्स, कहाँ कहाँ कितनी मैचिंग हो रही है, सॉफ्टवेयर है पूरा डिटेल इंफॉर्मेशन आपको दे देगा कि number of short tandem repeats आपको कितनी जगह कितना मिल रहे हैं, और परसेंटेज भी देख दे देंगे कि कितना परसेंट इस पर्सन के साथ हुए जो बच्चे का डीएनए है वो कितना मैच कर रहा है, पर्सन बी के साथ कितना मैच कर रहा है, है ना। तो ये पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन चल जाती है। यहाँ पर तो पेजेस पर आपको समझाने की बस एक कोशिश की गई है, ठीक है। तो इसके साथ ही आपका ये DNA Fingerprinting का टॉपिक हो जाता है कंप्लीट, और इसके साथ ही हमारा हो जाता है मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, जो हमने चैप्टर स्टार्ट किया था, बहुत लंबा चला। आई थिंक ये मेरी सिक्सटीन्थ या सेवनटीन्थ क्लास होगी, तब जाकर मैंने ये मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस को कंप्लीट किया सेवनटीन लेक्चर्स में, ठीक है। तो बहुत बड़ा चला ये चैप्टर। अब हम स्टार्ट करेंगे प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस, क्योंकि ये डिमांड पे था ये चैप्टर कि इससे पहले स्टार्ट किया जाए, बच्चों के पेपर भी आने वाले थे इसलिए। तो अब मैं स्टार्ट करूंगी प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस, जो Genetics का पहला चैप्टर है। तो नेक्स्ट वीडियो आएंगे आपके प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस को लेकर। होप सो आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी, तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके बताएं कि क्लासेस आपको कैसी लगती हैं। किसी एक्स्ट्रा क्लासेस की अगर रिक्वायरमेंट हो, कोई आसपास आपके एग्जाम्स हो रहे हो, उनमें अगर Biology का पेपर आ रहा हो, कोई टॉपिक हो स्पेशल, तो उस पर भी सेपरेट वीडियो बिल्कुल बेशक बनाया जा सकता है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस के साथ। तब तक take care and bye bye.